हेलो फ्रेंड्स आगते आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ट्रेडिंग एक्शन्स में तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हाउसिंग अर्बन डेवलेप्पेंट कारपोरुशन लिमिटेट के स्टॉक के बारे में जिसको हुड को नाम से भी जाना लुँक्त करने वाले हैं तो चलिए अब हम चलते हैं यह जो आप चार्ट देख रहे हैं यह यह टेडिगी के प्लैटफॉम पे देख रहे हो मैंने यहाप डिलि टाइम फ्रेम का चार्ट लगा रिका है स्टॉक जो है जून मंद में अल्मोस 58 रुपीज का हाय लगाने के बाद इसमें शाप सेलिंग हमको देखने को मिल चुकी थी जैसे कि आप यहाँ देख रहे हो 39 से 40 रुपीज का इसमें बहुती स्टॉंग सपोर्ट है जो है यहाँ पर मल्टिपल टाइम सपोर्ट लेकर उपर बाउंस कर चुका है अगेन यहाँ से अगर आप बाई करते हो तो हमें उपर के सेट 55 रुपीज पर इसमें आप यहाँ पर टार्गेट्स रख सकते हो और आने वाले कुछी दिनों में हमें टार्गेट्स भी अच्छ की देखने को मिला है यह एक्जेक्ट्ली सपोर्ट लेवल पर ही देखने को मिला है जो की काफी अच्छी बात कर मिया से कंसिडर कर सकते हैं तो जल्द है आमें उपर के साइड में 55 यह बात करेंगे तो यह कंपनी के फंडामेंटल बहुत ही श्डॉंग है तो चलिए फ्रै वैल्यू की बात की जाए तो 10 रुपीज इसकी फेस वैल्यू है अब हम यहां से इसकी सेकुरिटी वाइस डिलेवरी पोजिशन चेक करते हैं तो चलिए अब हम टिकर्टेफ वेबसाइट पर चलते हैं और इसका ओवर्यू और फॉरकास चेक करते हैं ऐसे कि आप चलते के नाम शो करेगा और उसके निचे हैं इसकी करेंट प्राइस भी शो करेगी अब इंट्रेंसे की वैल्यू की बात कि जाए तो चलते हैं और बहुत ही अच्छा डिविटन रिटन हमको देखने को बिलता है entry point good time to consider stock is not in overbought zone मतलब कि यहाँ से हम buy कर सकते है और सबसे main important इसमें no rate flag हमें यहाँ पे show कर रहा है जो कि काफी अच्छी बात मानी जा सकती है अब मैं यहाँ सिसका financial trend चेक करते हैं ताकि हमें पता चले last 4 years का इंका performance company का क्या रह चुका है जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो यहाँ पे last 4 years का 2018 से 2021 का हमारे सामने data show कर रहा है जो कि continuously अच्छी ग्रोथ में यहाँ पे रह चुका है जो कि काफी अच्छी बात हम मान सकते हैं इसी की चलते company के financial अच्छी ग्रोथ होने के वजए से आने वाले कुछी दिनों में हमें उपर के साइड अच्छी टार्गेट्स देखने को मिल सकते हैं तो आप में इस company के market cap की बात की जाए तो यह small cap company है उसका market cap जो है 8,678 crore इसका market cap है तो चलिए अब हम चेक करते हैं इसका forecast analyst हमें क्या सला जेते हैं buying की जब भी आप कोई भी company में इन्वेस्ट करेंगे तो इतने सारी deal चेक करने के बाद ही उसमें इन्वेस्ट करिए अब यहां से हमें one analyst 100% buying की सला दे रहा है जो की ठीक ठाक मानी जा सकती है तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक, शेर और सस्क्राइब जरूर करें वीडियो में इन्टक बने रहने के लिए आप सबी का बहुत बहुत धन्यवाद